नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? आशा करता हूं आप सारे लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की क्लास में हम एक और मॉक टेस्ट लेके आपके सामने हाजिर हैं और बहुत ही शानदार सा एक मॉक टेस्ट है। सारे के सारे दोस्तों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से आज के इस मॉक को सॉल्व करना है। बहुत ही शानदार एक मॉक है और आशा करता हूं कि पिछले जितने भी मॉक हुए हैं उसमें आपने बहुत अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट किया था, तो इसमें भी बहुत शानदार तरीके से आप इस मॉक को सॉल्व करने वाले हो। सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग, सभी को राम राम, सभी को राधे राधे। कैसे दोस्तों, एक बार फटाफट बताओ तो हम आज का सेशन स्टार्ट करेंगे बिना किसी देरी के। तो सभी दोस्तों को नमस्कार, सभी दोस्तों को गुड इवनिंग, सभी दोस्तों को राम राम, सभी दोस्तों को राधे राधे। सारे लोग बढ़िया हैं? चलो तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का मॉक टेस्ट। और ध्यान रखिएगा प्यारे दोस्तों कि आज का मॉक टेस्ट एक कंप्लीट पेपर है और बहुत ही शानदार तरीके से आपको इस पेपर को सॉल्व करना है। बहुत ही अच्छे तरीके से आपको इस पेपर को सॉल्व करना है। बहुत ही बेहतरीन तरीके से सारे सवालों के उत्तर निकालने हैं। बहुत ही शानदार तरीके से सारे के सारे सवालों को सॉल्व करना है। ठीक है भाई, तो आशा करता हूं कि आप सारे लोग बिल्कुल बेहतरीन तरीके से तैयार होंगे। अगर तैयार हैं एक बार फटाफट कमेंट कर दीजिए। तो अगर तैयार हैं तो हम पढ़ते हैं दोस्तों अपने पहले सवाल की तरफ, है ना। पहला सवाल आपके सामने देने जा रहा हूं मैं और पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा ये। एक बार फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। प्यारे दोस्तों एक बार शानदार तरीके से ट्राई करिए, बेहतरीन तरीके से आंसर बताइए इस सवाल का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है। बोलिए भाई। देखो अगर मैं बात करूं प्यारे दोस्तों तो मिरर इमेज निकालना है। अब बी का मिरर इमेज आपको पता है उल्टा बी बनने वाला, मतलब डी की तरह बनने वाला है, क्यू तो बनेगा नहीं, है ना। अब जरा देखो सब में सेम है। उसके बाद अगर आप जी की बात करें तो जी ऐसे बनेगा भाई, और जी यहाँ पे देखो इसका वाटर इमेज बन गया, ये भी गलत है। अच्छा बात करें आर की तो आर देखो उल्टा बनेगा और यहाँ आर की वाटर इमेज है, तो ऑप्शन नंबर सी गलत है। आंसर प्यारे दोस्तों क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर होना चाहिए। बताइए हाँ या ना, फटाफट बताइए। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है भाई? चलिए अगर क्लियर है तो हम बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक बार फटाफट सारे लोग ट्राई करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। फटाफट ट्राई करिए भैया, क्या आंसर आने वाला है इस सवाल का, और बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, बहुत ही शानदार तरीके से ट्राई करना है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको इस क्वेश्चन का आंसर निकालना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको यह देखना है कि निकालना किसके बारे में है, तो पे का कोड आपको बताना है। अब आपने देखा यहां पे लिखा हुआ है योर अटेंशन प्लीज, यहां लिखा हुआ है काइंड अटेंशन, यहां लिखा हुआ प्लीज पे अटेंशन। तो आपने देखा कि जो पे है ना वो एक ही जगह है, इसका मतलब उसके अगल और बगल वाले आ, जो भी वर्ड्स है उसका अगर हम कोड निकाल दें तो जो बच जाएगा वो पे का कोड होगा। आपने कहा कि सर अगर मैं यहां से प्लीज और अटेंशन हटा दूं तो प्लीज और अटेंशन पहले ऑप्शन में भी है, आपके सामने दिख रहा है, ठीक है। तो अब बताओ पहले वाले स्टेटमेंट और तीसरे वाले स्टेटमेंट में कॉमन कोड क्या है? आप कहोगे सर पी यू डब्ल्यू यहां पे भी कॉमन है, यहां पे भी कॉमन है, और साथ ही साथ जेड यू डब्ल्यू यहां पे भी कॉमन है, यहां पे भी कॉमन है। तो इसका मतलब अगर यहां पे प्लीज पे अटेंशन का code P U D, Z U D और आर यू डी है, जिसमें से पी यू डब्ल्यू और जेड यू डब्ल्यू को आपने हटा दिया तो जो बच गया वो किसका कोड बनेगा? पे का कोड बनेगा। तो दोस्तों पे का कोड बनेगा आर यू डब्ल्यू, पे का कोड आर यू डब्ल्यू बनेगा। ऑप्शन नंबर बी आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर होगा। क्लियर है भाई? ऑप्शन नंबर बी आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर होगा। बहुत सारे दोस्तों ने ऑप्शन नंबर बी आंसर दिया है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा। ठीक है, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, एक बार फटाफट ट्राई करिए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, बताना है इस सवाल का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है। प्यारे दोस्तों एक बार फटाफट ट्राई करेंगे, शानदार तरीके से आंसर बताने की कोशिश करेंगे सारे के सारे दोस्त। करिए भाई, फटाफट बताइए। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत सारे दोस्तों का आंसर आना स्टार्ट हो चुका है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत उम्दा। ठीक है, बोलो भाई क्या आंसर आने वाला है इस क्वेश्चन का, फटाफट ट्राई करो। अगर हम बात करें दोस्तों तो यहां पे आप देखो तेरह इंटू चार है, तेरह चौक बावन, और ये क्या है तेरह इंटू सात है, तेरह सत्ते इक्यानवे। तो ये दोस्तों क्या है अट्ठारह इंटू चार है, तो अगला क्या होना चाहिए अट्ठारह इंटू सात होना चाहिए। अठारह पचे नब्बे, अठारह छह एक सौ आठ, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस होना चाहिए। यहाँ पे आंसर क्या आएगा प्यारे दोस्तों एक सौ छब्बीस। ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही और सटीक आंसर था प्यारे दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। बताइए बात क्लियर हुई कि नहीं, फटाफट बताओ, क्लियर हुई बात? बोलो भाई, क्या ये बात क्लियर हो गई? अगर ये बात क्लियर हो गई तो चलो अगले क्वेश्चन का आंसर बताओ। एक बार फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर निकालो। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस क्वेश्चन का आंसर बताना है, फटाफट ट्राई करिए भाई। सारे के सारे दोस्तों को बताना है इस सवाल का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला। बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है, बहुत ही उम्दा और बेहतरीन सा सवाल है। अगर यहाँ पे थोड़ी सी भी सावधानी हटी दुर्घटना घट जाएगी, खासकर इस सवाल में, क्योंकि सवाल बहुत ही शानदार, बहुत ही सुंदर, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये। ठीक है, जब मैं इसका सॉल्यूशन आपको अभी बताऊंगा तब आपको फील होगा कि हाँ ये बहुत बढ़िया सवाल था। ठीक है, और ऐसे सवालों की प्रैक्टिस आपके एग्जाम के लिए आपको करके जरूर जाना है। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें तो इनके बीच में बारह का गैप है, इनके बीच में छह का गैप है, इनके बीच में भी छह का गैप है, इनके बीच में सर कितने का है छियासी चार नब्बे और पांच पिचानवे नौ का गैप है। ये हमें पता नहीं है और इसके आगे वाला तब पता चलेगा जब इसके पहले वाला पता चल जाए। अब देखो बारह से अगर हम छह पे गए तो इंटू क्या कर दिया हमने जीरो पॉइंट फाइव किया।
तो बारह का आधा छह हो गया। छह में मल्टीप्लाई हमने किससे किया, एक से किया, तो छह कम छह जुड़ा। फिर यहाँ मल्टीप्लाई किससे कर रहे हैं, डेढ़ से कर रहे हैं, तो छह डेढ़ नौ हो गया। तो यहाँ मल्टीप्लाई किससे करेंगे, मल्टीप्लाई बाई दो से, तो यहाँ क्या जोड़ना चाहिए, अट्ठारह जोड़ना चाहिए। पिचानवे में अगर हम अठारह जोड़ेंगे दोस्तों तो पिचानवे और दस कितना हुआ, एक सौ पांच, चार नौ और चार तेरह, एक सौ तेरह बनेगा यहाँ, ठीक है। अब उसके बाद से अगले वाले में क्या मल्टीप्लाई होना चाहिए, इंटू टू पॉइंट फाइव। अब आप कहोगे अठारह दूना छत्तीस और अठारह का आधा नौ, छत्तीस और नौ कितना हुआ, पैंतालीस हुआ, तो यहाँ पैंतालीस जोड़ना चाहिए था। इसका मतलब ये हुआ कि एक सौ तेरह में पैंतालीस जोड़ने पे एक सौ अट्ठावन आना चाहिए और एक सौ तेरह में पैंतालीस जोड़ने पे एक सौ अट्ठावन आ भी रहा है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी जो कि एक सौ तेरह है, बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। क्लियर है प्यारे दोस्तों? फटाफट बताओ कितने लोगों का आंसर आ गया था भाई, बोलो कितने लोगों का आंसर आ गया था, इस क्वेश्चन का आंसर कितने लोग कर पाए थे, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगर क्लियर है तो इस सवाल का आंसर था ऑप्शन नंबर बी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन प्यारे दोस्तों आपके सामने है, फटाफट जरा इस क्वेश्चन का आंसर निकालिए। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर निकालना है। एक बार फटाफट ट्राई करिए भाई, फटाफट ट्राई करो, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, बोलो। देखो जब भी ऐसे सवाल आए आपको करना क्या है, प्लेस वैल्यू ही तो लिखनी है। बताओ प्लेस वैल्यू ही लिखनी है और प्लेस वैल्यू लिख के क्वेश्चन का आंसर निकालना है आपको। क्लियर है ना? प्लेस वैल्यू लिखनी है। देखो दोस्तों ये आठ है, ये पंद्रह है, ये बाईस है, ये तीन है। तो आठ से पंद्रह प्लस में सात, पंद्रह से बाईस प्लस में सात, बाईस से तीन प्लस में सात, तो तीन में अगर सात जोड़ोगे तो क्या आएगा, दस आएगा। दस पे क्या आता है, जे आता है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी तो सर आंसर होगा नहीं, ठीक है। अब जरा देखो ये चार है, ये बाईस है, ये चौदह है, ये छह है, ठीक है। अब चार से अगर हम बाईस की बात करें तो चार और चार आठ का गैप है, माइनस आठ। ऐसे ही देखो यहाँ पे कितने का गैप है, माइनस आठ। यहाँ पे भी कितने का गैप है, माइनस आठ। तो अगर यहाँ माइनस आठ हम घटाएंगे, छह पूरा घटाओ, दो और घटाओ, क्या आएगा, एक्स आएगा। क्या आएगा भैया, एक्स आएगा। जे के साथ क्या आना चाहिए, एक्स आना चाहिए, ठीक है भाई। जे के साथ क्या आना चाहिए, एक्स आना चाहिए। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए कट गया, ठीक है।
अब जरा देखो तीसरा लेटर आंसर देगा, ये तेरह है, ये बाईस है, तेरह से बाईस प्लस में नौ हुआ, बाईस के बाद ये क्या है भैया, पांच है, तो बाईस में अगर नौ जोड़ दे तो इकतीस होगा, इकतीस का मतलब क्या होता है, छब्बीस से पांच ज्यादा, ठीक है। तो पांच में क्या जोड़ दिया, नौ जोड़ दिया, चौदह, चौदह में नौ जोड़ेंगे तो क्या आएगा, तेईस आएगा, और तेईस पे क्या आता है, डब्ल्यू आता है, तो जे एक्स के साथ डब्ल्यू होना चाहिए। Option number B will be correct answer. क्या आंसर आएगा भैया, ऑप्शन नंबर बी आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर आने वाला है। क्लियर है भाई, फटाफट बताओ। ऑप्शन नंबर बी आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर आने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट, तो ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर है। अगले सवाल पे आ जाते हैं। बहुत ध्यान से करना, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत पूछे गए। आज एसएससी जीडी का भी पेपर था, वहां पे भी आपके ऑड वन आउट से जो क्वेश्चन पूछा गया वो इसी कॉन्सेप्ट पर आधारित सवाल पूछा गया था, जहां डिफरेंस को चेक करना था, ठीक है। अगर डिफरेंस को चेक करने वाले सवाल आ रहे हैं तो एक बार आपको अल्फाबेट की प्लेस वैल्यूज के बारे में बहुत अच्छे तरीके से प्लेस वैल्यूज आपको याद होना चाहिए, और प्लेस वैल्यूज जब याद होगा तब आप बड़े आराम से इनके बीच में कितने का अंतर है, डिफरेंस है, वो आप ज्ञात कर पाएंगे। तो बेहतर है कि अगर अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू आपको अभी भी याद ना हो तो आपके आने वाले एग्जाम के लिए आप अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू को जरूर से जरूर जरूर से जरूर याद करिएगा, ठीक है। बताइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, बोलिए भाई। देखो सर, अगर हम बात करें इस वाले में तो ये चौदह है, ये सोलह है, ये उन्नीस है, ये तेईस है, ये दो है। तो चौदह से सोलह प्लस टू, सोलह से उन्नीस प्लस थ्री, उन्नीस से तेईस प्लस फोर और तेईस से प्लस फाइव, तो तेईस और पाँच अट्ठाईस का मतलब दो है। तो यहाँ पे दो तीन चार पाँच का गैप चल रहा है। ये एक है, ये तीन है, ये छः है, ये दस है, ये पंद्रह है। तो ये प्लस टू है, ये प्लस थ्री है, ये प्लस फोर है, ये प्लस फाइव है। यहाँ पे भी plus two plus three plus four plus five चला। ऐसे देखो ये बीस है, ये बाईस है, ये पच्चीस है, ये तीन है, ये आठ है। यहाँ पे भी प्लस टू हुआ, प्लस थ्री हुआ, प्लस फोर हुआ और प्लस फाइव हुआ। तो आपका ऑड तो ऑप्शन नंबर डी ही बन गया, ठीक है। फिर भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये इक्कीस है, ये तेईस है, ये छब्बीस है, ये दो है, ये नौ है। तो ये प्लस टू है, ये प्लस थ्री है, फिर ये प्लस टू है और फिर ये प्लस सेवन है। तो ऑप्शन नंबर डी में plus two plus three plus four plus five का पैटर्न नहीं चल रहा है। क्या चल रहा है, plus two plus three plus two plus seven का पैटर्न चल रहा है। बाकी ऑप्शन नंबर ए बी और सी में plus two plus three plus four plus five चल रहा है। इसी वजह से आपका ऑड क्या हुआ, ऑप्शन नंबर डी हुआ, ठीक है। क्या आंसर हुआ odd, option number D. Next बताइए, इस सवाल का आंसर निकालिए, फटाफट निकालिए।
इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, सारे के सारे दोस्तों को बताना है इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है। सारे दोस्तों को बताना है इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए भाई। आया भाई आंसर आया? फटाफट बताओ क्या आंसर आ गया क्या इस क्वेश्चन का? सारे दोस्तों का, सारे दोस्तों का आंसर आया इस सवाल का। बहुत ही बढ़िया और सुंदर सा सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत शानदार सवाल है भाई, ठीक है, बहुत ही शानदार और बेहतरीन सा क्वेश्चन है। एक बार फटाफट ट्राई करिए सारे लोग, क्या आंसर आने वाला है इस क्वेश्चन का, बोलिए भाई। देखो अगर हम बात करें 16 से 35 तक जाने की, तो आपको पता है कि 16 दूना बत्तीस होता है और प्लस में तीन पैंतीस होता है। 217 से अगर छह सौ तिरपन पे जाओ तो तीन गुना करना पड़ेगा, इंटू तीन, दो सौ सत्रह इंटू तीन छह सौ इक्यावन प्लस दो छह सौ तिरपन हुआ। अच्छा देखो यहाँ इंटू टू प्लस थ्री हुआ, इंटू थ्री प्लस टू हुआ, तो जरा यहाँ चेक कर लेते हैं क्या हो रहा है। तो छह दूना बारह सौ, तिरपन दूना एक सौ छह, तो तेरह सौ छह यहाँ पे क्या हो रहा है, इंटू टू प्लस थ्री हो रहा है। अच्छा कहीं ऐसा तो नहीं है कि into two plus three into three plus two into two plus three into three plus two ऐसा गैप चल रहा हो। तो आप कहोगे सर यहाँ पे इंटू थ्री और प्लस में टू करेंगे तो पैंतीस तिया एक सौ पांच और दो कितना हुआ, एक सौ सात हुआ। और एक सौ सात में वापस इंटू थ्री प्लस टू करोगे, sorry into two plus three करोगे, एक सौ सात में वापस क्या करना है, इंटू टू प्लस थ्री अगर आप करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ सात दूना दो सौ चौदह और तीन कितना हुआ, दो सौ सत्रह हुआ। तो आपके क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर दोस्तों क्या आया, ऑप्शन नंबर ए आया, जो कि बिल्कुल सही और सटीक आंसर है आपके इस सवाल का। क्लियर है भाई? अरे बोल दो क्लियर है क्या? चलिए तो फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फटाफट लगाइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या आने वाला है। बताओ भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताओ। सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस क्वेश्चन का आंसर निकालना है, एक बार शानदार तरीके से निकालिए क्या आंसर आने वाला है।
बोलो भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए। सारे दोस्तों को ट्राई करना है, बताना है इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर। देखो मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। कैसे होगा? अगर मैं प्लेनेट की बाउंड्री बना दूं, ग्रह की बाउंड्री बना दूं, तो आपको पता है कि मार्स भी एक ग्रह है, वीनस भी एक ग्रह है, मंगल भी एक ग्रह है, शुक्र भी एक ग्रह है, लेकिन मंगल कभी शुक्र या शुक्र कभी मंगल नहीं हो सकते। ठीक है भाई, तो इसका ऑप्शन नंबर सी आंसर है। अगले क्वेश्चन को ट्राई करेंगे फटाफट, सारे लोग सारे लोग ट्राई करेंगे, अगले क्वेश्चन का आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। फटाफट ट्राई करिए एक बार और बेहतरीन तरीके से बताइए इस सवाल का सही आंसर क्या आने वाला है। बोलिए भाई इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है, एक बार फटाफट ट्राई करिए। सारे दोस्तों को ट्राई करना है, शानदार तरीके से आंसर बताना है आपको। बोलो भाई क्या आंसर आएगा। देखो बहुत ही आसान है और इस पैटर्न पे भी एक क्वेश्चन आपके एसएससी जीडी के पेपर में आज पूछा गया है, जहां पे ए बी सी डी में ए को प्लस बी को माइनस सी को इंटू इस तरीके से पूछा जाता है। तो ये आपके अपकमिंग आने वाले जो आपका भी एग्जाम है उसमें भी आ सकता है, क्योंकि इस पैटर्न पे एक क्वेश्चन तो आपका हंड्रेड परसेंट पूछा ही गया है एसएससी जीडी के, और अभी तक दो शिफ्ट हो चुके हैं, दोनों शिफ्ट में सॉरी चारों चारों के चारों शिफ्ट में पेपर आया है, ये क्वेश्चन आया है। देखो जरा ध्यान से, बोला गया कि छियालीस, सी को क्या बोला जाता है माइनस छह, ए का मतलब प्लस है सात, बी का मतलब इंटू पांच, ए का मतलब प्लस चौबीस, डी का मतलब डिवाइड बाई छह, बी का मतलब मल्टीप्लाई बाई सत्ताईस, डी का मतलब डिवाइड नौ डिवाइड बाई तीन। ये आपको सॉल्व करना है। ठीक है, अब आपने कहा सर छियालीस माइनस तेरह इंटू पांच आ गया, ये प्लस में छह चौक चौबीस, चार इंटू तीन तिया नौ और तीन नवा सत्ताईस, चार इंटू नौ आ गया। आपने कहा सर ये छियालीस है, ये पैंसठ है, ये छत्तीस है। छियालीस छत्तीस कितना हुआ बयासी, बयासी में से अगर आप पैंसठ माइनस करोगे तो कितना आएगा, पैंसठ दस पिछहत्तर और सात बयासी, सत्रह आएगा। ऑप्शन नंबर ए आपके सवाल का सही आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट अगला करिए ट्राई, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए, फटाफट बताइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है।
सारे लोगों को ट्राई करना है, जल्दी जल्दी बताना है इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला। प्यारे दोस्तों, जब भी इस टाइप का सवाल पूछा जाता है, मैंने आपको कई बार बोल रखा है, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स काउंट करो। सबसे पहले देखो कितने, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। तो हम क्या करते हैं, बराबर बराबर भागों में बांटते हैं, तो पांच पांच पे भा, भाग में डिवाइड कर देते हैं। देखो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच। अब देखो जरा ध्यान से, अंतिम में एच यहाँ भी, एच यहाँ भी, तो एच यहाँ रख दो, और एच के पहले एन है तो एच के पहले एन यहाँ पे भी आएगा, एच के पहले एन यहाँ पे भी आएगा, एन के पहले बी है यहाँ पे भी बी आएगा, एन के पहले बी है। अच्छा बताओ, बी के पहले वी है तो यहाँ भी वी आएगा और यहाँ भी वी आएगा, और वी के पहले सी है तो यहाँ सी आएगा। ठीक है, भर दिया आप, क्या बना, C V B N H, C V B N H. ठीक है, तो आपने भरा गया V H C B N V N, V H C B N V N किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में है। आपके क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर दोस्तों क्या है, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है भाई, ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर है। बताइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, फटाफट बताइए सारे लोग क्या आने वाला है इस क्वेश्चन का आंसर। फटाफट ट्राई करिए सारे लोग, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है और बताना है इस सवाल का सही और सटीक आंसर आखिरकार क्या आने वाला है। बोलो भाई। देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप सबसे पहले कंप्यूटर ही तो स्टार्ट करोगे, तो इसका मतलब तीन सबसे पहले आना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी गलत। ठीक है, उसके बाद आप क्या करना है, अब देखो सारा देखो enter email address, write content, compose. तो सबसे पहले आप क्या करोगे, उसके बाद सबसे पहले आपने क्या किया, कंप्यूटर स्टार्ट किया। कंप्यूटर स्टार्ट करने के बाद आपने ओपन ईमेल अकाउंट किया, आपने ईमेल अकाउंट खोल लिया। ठीक है, उसके बाद से आपने क्या किया, कंपोज ईमेल, ईमेल आपने कंपोज किया, यही तो किया, बोलो, ईमेल कंपोज किया। ईमेल कंपोज करने के बाद आपने क्या किया भैया, आपने इंटर ईमेल एड्रेस, आपने ईमेल एड्रेस डाला। ईमेल एड्रेस डालने के बाद आपने कंटेंट लिखा, मतलब राइट द कंटेंट, और उसके बाद आपने भेज सेंड बटन दबा दिया। तो तीन एक दो चार पाँच छह आपके सवाल का सही आंसर है। ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। ठीक है, बहुत सारे दोस्तों ने सही आंसर दिया है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन जरा ट्राई करिए, बहुत सुंदर और शानदार सा क्वेश्चन है, फटाफट ट्राई करेंगे। अच्छा देखो, बिना ट्राई किए आप इस क्वेश्चन के आंसर को सोचो कि बस देखते ही आंसर दे दे, तो आपके पास तो एक आपका अपना तरीका है जो कि तुक्का है, मार सकते हैं कि अंधा मार दिया तुक्का कि भाई option number A B C D में कुछ भी मार दिया, ठीक है। दूसरा तरीका ये है कि अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, और जब सॉल्व करके आंसर दोगे तो आपको अंदर से एक सेटिस्फेक्शन मिलेगा कि हाँ भाई साहब हमने कुछ ऐसा किया कि बहुत शानदार तरीके से हमने आंसर दे दिया, और इस प्रकार के सवाल एग्जाम में आएंगे तब भी हम कर पाएंगे। तो दूसरा तरीका आप अपना लेना कि आपको क्या करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है भाई, क्लियर है ना। आपको क्या करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करना है। देखो बोला गया कि आठ जो है ना, आठ रेस्टोरेंट है, सभी का नाम P Q R S T U V और डब्ल्यू है और सब स्ट्रेट लाइन में लोकेटेड है। तो यहाँ हमने आठ जगह बना ली, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ, ठीक है। सबका फेस नॉर्थ की डायरेक्शन में है तो लेफ्ट टू राइट की अरेंजमेंट लेंगे। अब उसके बाद हम हिंट लिखना स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे मैंने हिंट लिख दिया और एक एक करके हम हिंट लिखना स्टार्ट करेंगे। बोला गया है S is second to the left of T. S जो है ना वो टी के बाईं ओर दूसरे स्थान पे, टी के बाईं ओर दूसरे स्थान पे एस है, पहली हिंट है। अब एस और टी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देखो, बोला गया है अगला W is third to the left of P। हमें पता ही नहीं है डब्ल्यू और पी कहाँ पे, कहीं पे भी बिठा सकते हैं। आगे हमने पढ़ा कि T is between P and V, T जो है ना वो पी और वी के बीच में है। तो यहां से आप दो एजम्पशन निकालेंगे, हो सकता है पी यहां हो वी यहां हो, लेकिन दूसरा आपने बनाया कि एस हो सकता है वी यहां हो, ठीक है, टी और ये पी हो, कुछ इस तरीके से भी बन सकता है। लेकिन उसके बाद आपसे बोला गया कि W is third to the left of P, W जो है ना वो P के बाईं ओर तीसरे स्थान पे, अब यहां P बिठा देंगे तो बाईं ओर तीसरे स्थान पे तो S बैठा हुआ है, इसका मतलब ये वाली फिगर हम नहीं बना सकते हैं, बना सकते हैं क्या? नहीं। लेकिन यहां पे आप बिठा सकते हो कि P के बाईं ओर तीसरे स्थान पे कौन है, W, तो एक दो और यहां कौन बैठा है, W बैठा है, तीन बिठा दिया। आगे बोला गया S is third to the left of V, S जो है ना V के बाईं ओर तीसरे स्थान पे, एक दो तीन तीसरे स्थान पे बैठा हुआ है। आगे बोला गया W is to the immediate right of U, W U के एकदम दाईं ओर है तो यू को यहां बिठा देंगे एकदम दाईं ओर। बोला गया R is third to the right of P, R जो है ना वो P के दाईं ओर तीसरे स्थान पे है, तो एक दो तीन यहां आर बिठा दिया। अब पूरी अरेंजमेंट देखो आठ लोगों की हो गई है, दो दो चार दो छह दो आठ। तो यहां पे आपने क्या किया, सारी अरेंजमेंट वाले में इसको पता नहीं, ये वाला पता नहीं है, बाकी सबको हमने यहाँ पे बिठा दिया, ठीक है। अब आपकी पूरी अरेंजमेंट में एक ही रेस्टोरेंट बचा है जिसका नाम क्यू है, तो क्यू को बिठाएंगे यहाँ पे। और पूछा गया है कि बताइए एस के दाईं ओर चौथे स्थान पे कौन बैठा है, एस के दाईं ओर चौथे, पहला दूसरा तीसरा चौथा, चौथे स्थान पे आर बैठा है। ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का सही आंसर है। क्या आंसर है दोस्तों? Option number C. Clear है भाई?
क्या आंसर आएगा? ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर आएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन ट्राई मारिए भाई, फटाफट ट्राई मारिए सारे लोग, क्या आंसर आने वाला है। अगले क्वेश्चन का आंसर ट्राई मारिए फटाफट, क्या आने वाला है। बोला गया जी हैशटैग एम का मतलब है G is the father of M. G hashtag M का मतलब है जी एम का पिता है, ठीक है। एम हैशटैग टी का मतलब है एम टी का पिता है। टी परसेंट एस का मतलब है टी एस की मम्मी है, टी किसकी मम्मी है? एस की। S at the rate H का मतलब है S is the sister of H, S किसकी बहन है? एच की बहन है। एच एंड आर का मतलब है H is the son of R, H किसका बेटा है? आर का, जिसमें अगर ये महिला है तो ये पुरुष आपस में शादीशुदा होंगे। Are and W का मतलब है R is the son of W, R किसका बेटा है? डब्ल्यू का बेटा है। और W at the rate U का मतलब है, W at the rate U का मतलब है W is the sister of U, W U की बहन है। पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। बहुत बार झटके में आप क्या बता देते हो कौन सा कथन सही है, तो ये वाला आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। आपसे बोला गया जी टी का दादा है, जी कौन है? टी का दादा है, बिल्कुल है, टी के पापा का पापा है तो दादा ही लगेगा। अच्छा बताओ आर टी का पति है, आर बिल्कुल टी का पति है, टी तो महिला थी। बोला गया डब्ल्यू एच की नानी है, डब्ल्यू किसकी नानी है? एच की नानी, एच के पापा की मम्मी है तो दादी लगेगी ना कि नानी। ऑप्शन नंबर सी ही आपका क्या आएगा? गलत आएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका गलत है। क्लियर है भाई? ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का आंसर सही आएगा, ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट आंसर है। ठीक है भाई, option number C will be correct. Clear है दोस्तों? फटाफट बता दीजिए क्या ये बात क्लियर है? बोलिए भाई, क्या ये बात क्लियर है प्यारे दोस्तों? फटाफट बताओ। चलो भाई तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर निकालिए। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है। आपसे पूछा गया है कि उस संख्या का चयन करें जो संख्या पांच वाले फलक के विपरीत वाले फलक पर होगी, मतलब पांच के अपोजिट आपको बताना है। क्या बताना है? पांच के अपोजिट। मैंने आपसे क्या कहा था कि जब भी एक ही डाइस के दो से अधिक स्थितियां दी गई हो तो उस केस में आपको क्या करना है, वन कॉमन ट्रिक पकड़ना है। किसी भी दो डाइस को कंपेयर कर दो जिसमें एक सतह समान है और उसको क्लॉकवाइज में नचा दो, क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। अगर मैं पहले और दूसरे को आपस में कंपेयर कर दूं तो एक कॉमन है, एक के बाद दो, दो के बाद चार, और यहाँ देखो एक के बाद तीन आया, तीन के बाद छह आया, चार के अपोजिट छह हो गया, दो के अपोजिट तीन हो गया। बताओ एक के अपोजिट क्या आएगा? पांच आएगा। क्या आएगा भैया? एक के अपोजिट क्या आने वाला है? पांच आने वाला है। आपसे पूछा गया है पांच वाले फलक के विपरीत फलक पर क्या आंसर आएगा, और पांच वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सी संख्या आएगी? एक आएगी। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है।
ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का क्या है, बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। क्लियर है दोस्तों? चलिए आइए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। फटाफट बताइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस सवाल का सही और सटीक आंसर निकालना है। एक बार फटाफट ट्राई करिए दोस्तों, क्या आंसर आने वाला है इस क्वेश्चन का। फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, सारे दोस्तों को ट्राई करना है। बोलो भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए। बोला गया है सूप को कोड किया जाता है टी एन वी ओ से। ठीक है, तो ये 19 है, ये 15 है, ये 21 है, ये 16 है और ये 20 है, ये 14 है, ये 22 है और ये 15 है। आपने कहा सर 19 से 20 प्लस में 1, 15 से 14 माइनस वन, इक्कीस से 22 प्लस वन और 16 से 15 माइनस वन। यहाँ पे plus one minus one plus one minus one हुआ है। आपसे बोला गया है कि सर बाउल का कोड बताइए, किसका कोड बताइए, बाउल का। तो दो पंद्रह तेईस और बारह, क्या करना है, plus one minus one plus one और माइनस वन। दो और एक तीन, पंद्रह में एक गया चौदह, तेईस एक चौबीस और बारह में एक गया ग्यारह। तो क्या बना सी एन एक्स के। यही आपके क्वेश्चन का आंसर बनाना, सी एन एक्स के किस ऑप्शन में है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी। किस ऑप्शन में है बता दो जरा फटाफट। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। ठीक है भाई, चलिए तो ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही आंसर था। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, एक बार फटाफट ट्राई करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। बोलिए भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। देखो बोला गया है दोस्तों पेन का कोड क्या है, सत्रह सात और सत्रह है। तो सोलह पांच चौदह, सोलह में एक जोड़ दो सत्रह, पांच में दो जोड़ दो सात, चौदह में तीन जोड़ दो सत्रह। ठीक है, तो क्या जुड़ा है, प्लस वन प्लस टू और प्लस थ्री। तो यहां आपसे बोला गया है कि कैप का कोड आपको बताना है, ये तीन है, ये एक है, ये सोलह है, ये प्लस वन, ये प्लस टू और ये प्लस थ्री। तो तीन और एक चार, एक दो तीन और सोलह और तीन उन्नीस, चार तीन उन्नीस आएगा। ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का सही आंसर। क्या आंसर है भाई, ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल और भी शानदार है, एक बार फटाफट बताइए जरा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस सवाल का सही और सटीक आंसर निकालना है दोस्तों। एक बार फटाफट ट्राई करिए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। सारे दोस्तों को ट्राई करना है भाई।
बोलिए क्या आंसर आने वाला है। बहुत बहुत शानदार कॉन्सेप्ट लगा है इस सवाल में, बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट लगा है इस क्वेश्चन में, और देखते हैं कितने लोग इस क्वेश्चन का आंसर दे पाते हैं। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें कॉन्सेप्ट क्या लगा है कि पहले वाले की अगर हम बात करें ना, इस वाले की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हुआ है, चौदह में मतलब सेकंड जो नंबर है ना, सेकंड जो नंबर है, मैंने कहा इसमें अगर बात करें तो सेकंड नंबर में पहले नंबर को जोड़ा गया चौदह प्लस ग्यारह, और सेकंड नंबर में से ही पहले नंबर को माइनस किया गया है और इन दोनों को मल्टीप्लाई किया गया है, तो 25 इंटू तीन कितना हुआ, पिछहत्तर हुआ। ऐसे ही आ जाओ आप इस वाले पोर्शन में, तो 16 प्लस 15 कितना हुआ दोस्तों, 31 इंटू सोलह माइनस पंद्रह कितना हुआ, एक, तो 31 इंटू एक कितना होगा, 31 होगा। तो यहां पे अगर आप बात करें तो x plus नौ इंटू एक्स माइनस नौ, ये किसके बराबर होना चाहिए, अट्ठासी के, यही तो होना चाहिए ना। मान लो हमने बीच वाले नंबर को x मान लिया, अब आपको पता है x a plus b a minus b a square minus b square का फॉर्मूला होता है, तो यहाँ क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर माइनस इक्यासी बराबर अट्ठाईस, अट्ठासी, एक्स स्क्वायर बराबर कितना होगा, अट्ठासी प्लस इक्यासी, ठीक है, ये कितना आएगा, वन सिक्सटी नाइन। अगर एक्स स्क्वायर की वैल्यू वन सिक्सटी नाइन आएगी तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, तेरह आएगी। Right answer option number C आएगा। राइट आंसर दोस्तों क्या आएगा, ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर आने वाला है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत उम्दा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, फटाफट ट्राई करो जरा, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, इस सवाल का उत्तर बताइए, फटाफट ट्राई करिए भाई। बोलिए। बोला गया है कि श्रीनिजा जो है ना नौ किलोमीटर पश्चिम दिशा की ओर चलती है। श्रीनिजा किधर चलती है, नौ किलोमीटर पश्चिम दिशा की ओर चलती है, ठीक है। उसके बाद से फिर साउथ की ओर मुड़ती है और कितना चलती है, ग्यारह, कितना, ग्यारह किलोमीटर। कहा जा रहा है कि फिर वो ईस्ट की तरफ मुड़ती है, कितना चलती है, तेरह किलोमीटर। कहा जा रहा है कि फिर उसका मन लगा नहीं, वहां पे वापस मुड़ गई और पश्चिम की तरफ चार किलोमीटर चली। अब आप मुझे बताओ, ये टोटल दूरी तेरह की है, यहां से यहां तक चार है तो बची दूरी नौ, और अगर ये नौ बची है तो ये दूरी बिल्कुल आमने सामने होगी। आपसे पूछा किसके बारे में गया है, बोला गया है कि बताइए श्रीनिजा अपने इनिशियल पॉइंट से कितनी दूर है, तो श्रीनिजा इनिशियल पॉइंट यहाँ था और पहुंची वो यहाँ पे है, तो ये वाली दूरी कितनी है, जितनी दूरी ये होगी उतनी दूरी ये होगी। कितनी दूरी है, ग्यारह किलोमीटर की दूरी। कितनी दूरी है दोस्तों, ग्यारह किलोमीटर की। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। ठीक है भैया, चलिए भाई, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फटाफट बताओ जरा इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस सवाल का सही और सटीक आंसर बताना है। एक बार फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है। बोला गया है कि प्लस और डिवाइड को अगर आपस में बदल दिया जाए तो बताइए कौन सा समीकरण, कौन सा समीकरण संतुलित हो जाएगा। आपसे ये पूछा गया है कि प्लस और माइनस को आपस में बदल दें तो कौन सा, सॉरी प्लस और डिवाइड को आपस में बदल दें तो कौन सा समीकरण संतुलित हो जाएगा। तो ऐसे सवालों में हम क्या करते हैं, सीधा सीधा ऑप्शन उठा के चेक करते हैं। अगर मैं पहले ऑप्शन की बात करूं तो 22 प्लस की जगह डिवाइड रखना है 11 इंटू आठ डिवाइड की जगह प्लस करना है 3 बराबर 19। अब जरा यहां ध्यान से देखो, 11 दूना बाईस, दो अट्ठे सोलह और प्लस तीन कितना हुआ 19, तो 19 बराबर 19 हो गया। ठीक है, अब देखो ये पूरी वैल्यू कितनी आएगी, 16 ही तो आएगी, 11 दूना बाईस और दो बच गया तो 8 से मल्टीप्लाई हो जाएगा 16 और प्लस में तीन कितना हुआ 19, तो 19 बराबर 19। ऑप्शन नंबर ए ही आपके क्वेश्चन का सही आंसर था। ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर ए आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर था दोस्तों। ठीक है, चलिए भाई तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, फटाफट जरा बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। सारे के सारे दोस्तों को ट्राई करना है, इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। फटाफट बताइए इस सवाल का सही उत्तर क्या आने वाला है। कहोगे कि अगर यहाँ पे कटा हुआ है बाबू तो ये ऊपर की साइड बनेगा, अच्छा जो ये कटा हुआ है तो यहाँ नीचे की साइड कटेगा, है कि नहीं। ये देखो ऊपर की साइड कटा है, गलत है। ठीक है, इसके सामने एक गोला यहाँ पे बस बनेगा, दो ही गोले होने चाहिए, चार गोला आ गया, ऑप्शन नंबर ए गलत है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी में देखो ये एडिशनल कटिंग रखी गई है, ये गलत है। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या आंसर आएगा भैया? ऑप्शन नंबर डी आपके सवाल का सही आंसर आने वाला है। ठीक है, चलिए भाई नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, जरा फटाफट बताइए इस सवाल का उत्तर क्या आने वाला है। बोलिए भाई इस क्वेश्चन का आंसर क्या आने वाला है, फटाफट बताइए। सारे दोस्तों को ट्राई करना है, बताना है इस सवाल का सही और सटीक आंसर क्या आने वाला है। देखो आपसे बोला गया है कि फ्रंटियर को जो कोड करते हैं ना, फ्रंटियर को जो कोड करते हैं प्यारे दोस्तों, वो कैसे करते हैं, G S N O U H D और एस। आप देखो एफ में एक जोड़ दो जी, आर में एक जोड़ दो एस। अच्छा देखो यहाँ वॉवेल है ना तो एक माइनस किया, एन में एक जोड़ दो, टी में एक जोड़ दो, लेकिन आई वॉवेल है तो एक माइनस किया, ई वॉवेल है तो माइनस, are में एक जोड़ दो एस। इसका मतलब मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ वॉवेल में क्या हो रहा है, माइनस वन हो रहा है, और कॉन्सोनेंट में यहाँ पे क्या हो रहा है, कॉन्सोनेंट में यहाँ पे प्लस वन हो रहा है। ठीक है ना, तो आपसे बोला गया है कि बताइए क्लोजिंग का क्या होगा।
आपसे क्या बोला गया है, क्लोजिंग का क्या होगा। सी में एक जोड़ो डी, एल में एक जोड़ो एम, और ओ में एक माइनस करना है आपको तो एन आएगा। एस में एक जोड़ दो टी आएगा। D M N T, D M N T option number C में है। ऑप्शन नंबर सी आपके सवाल का बिल्कुल सही और सटीक आंसर है। क्लियर है भाई, ऑप्शन नंबर सी। तो मेरे प्यारे दोस्तों आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे, और अगर जितने भी नए दोस्त हैं वो अगर पीडीएफ उनको चाहिए तो वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेंगे। आपको इसी टेलीग्राम चैनल पे ये पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी और आप बहुत शानदार तरीके से उसको एक बार और रिवाइज कर लेंगे। तो ये मॉक टेस्ट भी हमने बहुत ही शानदार तरीके से दोस्तों खत्म कर लिया है, और आशा करता हूं कि आप लोग बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आपने इस मॉक टेस्ट को एंजॉय किया होगा। बहुत बढ़िया तरीके से आप लोगों ने आंसर भी दिया है, बहुत शानदार तरीके से आपने आज की क्लास को अटेंड भी किया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे और मिलेंगे आपसे कल की क्लास में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार, जय हिंद।